तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का shravan lecturer में। तो दोस्तों मेरा नाम है आकाश और दोस्तों इस वीडियो में आप बात करने वाला कि very most important question science का, ठीक है। तो दोस्तों साइंस का वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ जो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। तो वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। तो दोस्तों चलिए आज हम बात कर लेते हैं। ऐसे मैं टॉप टेन क्वेश्चन आपको लेकर आया हूँ। जैसे मैंने सामाजिक विज्ञान के क्वेश्चन बहुत ही ज़बरदस्त लाया था, उससे भी अच्छे क्वेश्चन मैंने साइंस के भी बहुत ही ज़्यादा खोज कर लाया हूँ, जो काफ़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा एग्जाम में आने वाले चांसेज हैं उसके, ठीक है। तो चलिए उन सारे क्वेश्चनों को देखते हैं। वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, ठीक। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आप देखते ही खुद जान जाएंगे कि क्वेश्चन बढ़िया है कि नहीं है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर पहला जो है, देखिए बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दोस्तों यह है कि मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए किस पौधे को चुना, इस पौधे को चुनने के कारण बताइए, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इसका उत्तर आप देंगे, मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए मटर के पौधों को चुना। मटर के पौधे के चयन के कारण निम्न हैं, कौन कौन से हैं? तो देखिए यहाँ पे आप कारण दे सकते हैं। मटर का पौधा वार्षिक पौधा है, अतः इसका जीवन चक्र छोटा होता है, जिससे कुछ ही समय में इसकी अनेक पीढ़ियों के अध्ययन में सुविधा मिलती है। यह पहला कारण आप लिख सकते हैं। फिर दूसरा कारण यहाँ पे देखिए, मटर के पौधे में द्विलिंगी पुष्प पाए जाते हैं, अर्थात नर व मादा जननांग एक ही पुष्प पर पाए जाते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद तीसरा कारण इसका देंगे आप यहाँ पे, मटर के पौधे में अनेक तुलनात्मक लक्षण पाए जाते हैं। और फिर इसके बाद चौथा अब देंगे इसका, इनमें कृत्रिम पर परागण द्वारा संकरण कराया जा सकता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन नंबर पहला का आंसर था। इस ढंग से आपको लिखना है, इसे हंड्रेड परसेंट नोट करके याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर दूसरे की ओर चलते हैं और क्वेश्चन नंबर दूसरा पढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर दूसरा भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि डीएनए का पूरा नाम लिखिए, यह प्रोटीन संश्लेषण करता कैसे करता है। डीएनए का पूरा नाम लिखिए, यह प्रोटीन संश्लेषण कैसे करता है। तो दोस्तों इसका उत्तर आप देंगे, डीएनए का पूरा नाम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल है। डीएनए द्वारा आरएनए का संश्लेषण किया जाता है, जो कि प्रोटीन संश्लेषण के लिए अति आवश्यक होता है। इस प्रक्रम को अनुलेखन कहते हैं, ठीक है, अनुलेखन कहते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार डीएनए का पूरा नाम भी आप जान लिए, यह प्रोटीन संश्लेषण कैसे करता है, तो इस प्रकार करता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे नोट कर लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन नंबर पहला और दूसरा पूरा क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीसरा देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा दोस्तों यह है कि पहलवान की संतान प्राय पहलवान नहीं होती है, कारण स्पष्ट कीजिए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका उत्तर आपको देना है, पहलवान होना एक कायिक लक्षण होता है जिसका संबंध किसी भी आनुवंशिकता से नहीं होता है, अतः पहलवान की संतान पहलवान नहीं हो सकती, अर्थात निरंतर अभ्यास से पहलवान की पेशियां सुविकसित हो जाती है। अभ्यास न करने से पहलवान के पुत्र में पिता के समान पेशियों का अभाव होता है। अर्थात यह आवश्यक नहीं है कि पहलवान की संतान पहलवान ही हो, क्योंकि कायिक लक्षणों में होने वाले परिवर्तन होते हैं, जैसे सुविकसित मांसपेशियां होना वंशागत नहीं। ठीक है, तो दोस्तों यह उत्तर आप इसको दे सकते हैं बहुत ही सुंदर ढंग से। ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन सारे क्वेश्चनों को आपको हंड्रेड परसेंट याद करके ही एग्जाम में जाना है। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन नंबर तीसरा भी क्लियर हो चुका होगा। क्वेश्चन नंबर चौथा देखिए, क्वेश्चन नंबर चौथा वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि किसी चूहे की पूंछ काटकर प्रजनन कराया जाए तो बच्चा कैसा पैदा होगा और क्यों? ठीक है, तो दोस्तों इसका आप उत्तर देंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि किसी चूहे की पूंछ काटकर प्रजनन कराया जाए तो चूहे का बच्चा सामान्य अर्थात पूंछ युक्त पैदा होगा, क्योंकि कटी पूंछ एक वंशागत लक्षण नहीं है। शारीरिक संरचनाओं में होने वाले परिवर्तन संतानों में स्थानांतरित नहीं होते हैं, केवल जनन कोशिकाओं में होने वाले परिवर्तन एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक जाते हैं। यह बहुत ज़्यादा पॉपुलर क्वेश्चन है, तो इसे बहुत ही ज़्यादा अच्छे ढंग से जितना भी मैं क्वेश्चन इस वीडियो में बात करूंगा सारे क्वेश्चन को आपको अच्छे ढंग से तैयार करके एग्जाम हॉल में उपस्थित होना है। तो क्वेश्चन नंबर चौथा भी आपको क्लियर हो चुका होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँचवें की ओर बढ़ चलते हैं। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर पांचवा देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर पांचवा वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पांचवा दोस्तों यह है कि जीवाश्म को परिभाषित कीजिए, एक उदाहरण के साथ उसके महत्व को समझाइए। या तो ये क्वेश्चन आपको देगा या तो आपको देगा कि जीवाश्म किसे कहते हैं, जीवाश्म कितने पुराने हैं, इसका आकलन किस प्रकार करते हैं। तो देखिए दोस्तों इसका उत्तर आप देंगे, मैं पढ़ रहा हूँ, आप ध्यान से सुनिए, इसको ध्यान से नोट कीजिए कि पत्थरों अथवा पहाड़ों पर प्राचीन काल के जंतु एवं पौधों के अवशेष पाए जाते हैं। इन अवशेषों को जीवाश्म कहते हैं। उदाहरण, बर्फ में सुरक्षित जीवों में माथ, गैंडा, मोलस्क जीवों के कवच आदि जीवाश्मों की सहायता से हमें विभिन्न कालों में हुई घटनाओं का पता चलता है तथा पौधों व जंतुओं के विकास के क्रम का पता चलता है। पत्थर की आयु में जीवाश्म की आयु ज्ञात की जा सकती है। यह रेडियोधर्मी पदार्थ जो कि जीवाश्मों में होते हैं के द्वारा निर्धारित किया जा सकती है। ठीक है, तो इस प्रकार आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, यह आंसर है, इस आंसर का भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और वीडियो को पुश करके इसे नोट कर सकते हैं। साथ ही साथ नोट करते रहिए और याद करते रहिएगा, एग्जाम हॉल में इसे रिवीजन करके किसी हाल में आपको जाना है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँचवा क्लियर हो चुका होगा। क्वेश्चन नंबर छठवें की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छठवां देखिए, मेंडल के प्रयोगों के आधार पर प्रभावी तथा अनुप्रभावी लक्षणों को समझाइए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रभावी तथा अनुप्रभावी लक्षणों को समझाइए। तो आपको उत्तर में प्रभावी एवं अनुप्रभावी डालना है हेडिंग, फिर इसका लिखना है इसमें युग्म विकल्पी कारणों में वह लक्षण जो समयुग्म जी और विषमयुग्म जी दोनों अवस्थाओं में प्रदर्शित होता है, प्रभावी लक्षण कहलाते हैं। उदाहरण इसके पौधे का लंबापन, पुष्प का लाल रंग आदि। वह लक्षण जो केवल समयुग्मजी स्थिति में प्रदर्शित होता है तथा विषमयुग्मजी अवस्था में अपने आप को प्रदर्शित नहीं कर पाता है, अप्रभावी लक्षण कहलाते हैं। उदाहरणतः बौनापन, पुष्प का सफेद रंग आदि। ठीक है, तो ये दोस्तों है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसे आपको किसी हर हाल में एग्जाम हॉल में इस रट्टा मारकर चाहे याद करके कंसेप्ट किसी तरह बैठाकर आपको जाना है किसी हाल में। ठीक है, तो चलिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर छठा भी क्लियर हो चुका होगा आप लोगों को। तो चलिए इसी के साथ बढ़ चलते हैं क्वेश्चन नंबर सातवें की ओर। चलिए दोस्तों देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सातवां। देखिए क्वेश्चन नंबर सातवां चार नंबर का यह क्वेश्चन आपसे पूछता है कि जीन क्या है, इसका सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया, इसकी उपयोगिता का उल्लेख कीजिए। तो आपको उत्तर में दोस्तों इसका लिखना है कि मेंडल ने सजीवों के प्रत्येक लक्षण के लिए किसी एक कारक को उत्तरदायी माना था। जॉनसन ने इस कारक के लिए जीन शब्द का प्रयोग किया। जीन गुणसूत्रों में उपस्थित डीएनए अणुओं के सूक्ष्म खंडों को कहते हैं जो लक्षणों के रूप में व्यक्त होते हैं। जीन आनुवंशिकता की इकाई होती है। प्रायः यह एक जीन के लक्षण को निर्धारित करता है। कुछ लक्षणों को निर्धारण एक से अधिक जीन एक लक्षण को निर्धारित करता है। कुछ लक्षणों का निर्धारण एक से अधिक जीन्स द्वारा भी होता है एवं कभी-कभी जीन द्वारा अनेक लक्षणों को प्रभावित किया जा सकता है। देखिए चार नंबर का इसलिए बड़ा है दोस्तों, तो आप इसे अच्छे ढंग से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका और अच्छे से इसको पढ़कर याद कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको तो करना है किसी हाल में क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों इसी के साथ बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर आठवें की ओर। क्वेश्चन नंबर आठवां दोस्तों यह है, जाति उद्भव क्या है, किसी एक उद्विकास कारक का नाम लिखिए। ये दो नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछता है। तो इसका उत्तर आप देंगे, प्रकृति में नई जाति के निर्माण की प्रक्रिया को जाति उद्भव कहते हैं। जातियों के निर्माण में संकरण तथा बहुगुणता का महत्वपूर्ण योगदान होता है। इसके अतिरिक्त वातावरणीय अनुकूलन से उत्पन्न विभिन्नताएं जाति के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। तो इसका आंसर इस ढंग से आपको लिखना है। बहुत ही ज़बरदस्त सारे क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर आठवां, उम्मीद करता हूँ कि आपको बेहद अच्छा लगा होगा, क्लियर भी हो चुका होगा। तो चलिए दोस्तों, और वीडियो पसंद आए तो जरूर इसको लाइक करते रहिए। चलिए इसी के साथ बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, क्वेश्चन नंबर नौवें की। चलिए दोस्तों देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौवां। देखिए क्वेश्चन नंबर नौवां बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आनुवंशिकता से आप क्या समझते हैं, इसके जन्मदाता कौन थे, इसके विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। चार नंबर का क्वेश्चन पूछता है। तो चलिए मैं बताता हूँ कि आनुवंशिकता क्या है। ठीक है, तो यहाँ से उत्तर में आप लिखेंगे, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत सजातीय और परस्पर संबंधित जीवों की आनुवंशिक समानताओं तथा विभिन्नताओं विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है, आनुवंशिकी या आनुवंशिकता कहलाती है। इसके जन्मदाता कौन है? देखिए ग्रेगर जॉन मेंडल।
ग्रेगर जॉन मेंडल थे, वह मेंडल ने मेंडलिज्म दिया था, ठीक है। अब देखिए इसकी विशेषताएं निम्न है, कौन कौन सी विशेषताएं हैं, तो चलिए मैं पढ़ के सुनाता हूँ, आप वीडियो को पुश करके आप नोट करते रहिएगा, ठीक है। आनुवंशिकी के माध्यम से भावी संतान के गुणों का ज्ञान होता है। दूसरा लिखना है, इसके आधार पर उच्च लक्षणों वाली संतानों का प्राप्त किया जा सकता है। और तीसरा लक्षण लिखना आप लोगों को इसकी विशेषताएं। तीसरा लिखना है, रोग प्रतिरोधी पादपों जैसे गेहूं, गन्ना, चावल आदि की किस्मों का विकास किया जा सकता है। और चौथा आपको लिखना है, उन्नत किस्में बनाकर उनके उत्पादन में वृद्धि की जा सकती है। और दोस्तों नेक्स्ट आपको विशेषता इसका लिखना है। नेक्स्ट विशेषता इसका यह है, आनुवंशिक रोगों की खोज एवं उनके निदान में भी इसका प्रयोग होता है। यह है आपके आनुवंशिकता के विशेषताओं का उल्लेख, ठीक है। तो इस ढंग से आप लिख सकते हैं। ये प्रश्न नंबर नौवां था जो चार नंबर का पूछता है आपके एग्जाम में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन नंबर नौवां भी आपको क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए इसी के साथ बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और आज के लास्ट क्वेश्चन की ओर। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लास्ट वाला, क्वेश्चन नंबर दसवां। चलिए दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दसवां है कि विकासीय संबंध स्थापित करने में जीवाश्म का क्या महत्व है, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे नोट करके आप याद करके ही जाना है आप लोगों को। तो उत्तर आपको लिखना है कि जीवाश्मों के अध्ययन से जीवों के विकास क्रम या जाति वृत्त का ज्ञान होता है। जीवाश्मों की सहायता से हमें विभिन्न कालों में हुई घटनाओं का पता चलता है। जैव विकास के संदर्भ में सबसे ठोस प्रमाण जीवाश्मों से ही प्राप्त होते हैं। जीवाश्मों के अध्ययन से यह प्रमाण मिलते हैं कि अमीबा जैसे सरल एक कोशिकीय जीवों से अंग कशेरुकियों व उनमें से कशेरुकियों का निर्माण हुआ, ठीक है। तो यह उत्तर आपको लिखना है, विकास से संबंध स्थापित करने में जीवाश्म क्या महत्व है, तो यह महत्व है, ठीक है। आपको इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या तो आप वीडियो को रोक कर आप इसे नोट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने टॉप टेन क्वेश्चन बताया साइंस के, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर बार एग्जाम में पूछा जाता है। इस बार तो हंड्रेड परसेंट आने के चांसेस सभी को ज़्यादा है, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चनों को नोट कीजिए और याद कीजिए और बेहतर तैयारी कीजिए और टाइम टेबल एक सारणी बना लीजिए, ठीक है, और सारे क्वेश्चनों को अच्छे ढंग से तैयार करते रहिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलेंगे हम अगले नेक्स्ट वीडियो में।